नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सिंह सोमवंशी। बुलेटिन की शुरुआत noida की गालीबाज मैडम से करेंगे। noida की लेडी shrikant tyagi पर पुलिस ने एक्शन लिया है। पुलिस ने गार्ड के साथ गाली गलौज और बदतमीजी करने वाली महिला को हिरासत में लिया है। महिला का नाम Bhavya Ro बताया जा रहा है। noida के सेक्टर एक सौ अट्ठाईस के जेपी वेस्ट टाउन में रहने वाली ये महिला गार्ड को धमकाती हुई, भद्दी भद्दी गालियां देती हुई कैमरे में कैप्चर हुई थी। महिला ने गार्ड के साथ हाथापाई की, धक्का मुक्की भी की। बताया जा रहा है कि गार्ड ने गेट खोलने में देरी की तो महिला ने गाली गलौज शुरू कर दी। महिला की हरकत से सोसाइटी के सभी गार्ड्स के साथ साथ यहां रहने वाले दूसरे लोग भी काफी खपा हैं। उन्होंने खुद उसकी बदतमीजी का वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया और अब पुलिस ने इस पर एक्शन लेते हुए गालीबाज महिला को गिरफ्तार कर लिया है। तो ये दो तस्वीरें गालीबाज महिला को पुलिस लेकर जाती हुई, ये महिला की तस्वीर जो यहां पर लेडी कांस्टेबल्स को बुलाया गया, जो लेडी महिला पुलिसकर्मी है वो इसे गिरफ्तार करने के लिए पहुंची।
फिलहाल।
रौब देखिए महिला का, अभी भी हाथ में कॉफी का कप थामे हुए लिफ्ट में जाती हुई नजर आ रही है। कहा यह जा रहा है कि जिस गाड़ी में पुलिस इसे लेकर जाना चाह रही थी उस गाड़ी में जाने से Bhavya Ro ने मना कर दिया था। इसके बाद वो अपनी कार के जरिए थाने पहुंची, खुद कार को ड्राइव किया। तस्वीरें आपको उस गालीबाज महिला की दिखा रहे हैं जो पुलिस वालों आ, को आज पुलिस वालों के साथ अब हिरासत में गई है। यहाँ पे लेडी कांस्टेबल उसे हिरासत में लेने के लिए पहुंची थी। फिलहाल महिला को हिरासत में लिया गया है, पूछताछ की जा रही है। गार्ड्स के साथ गाली गलौज का Bhavya Ro का वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि गार्ड्स समझाने का प्रयास करते रहे, लेकिन महिला इस तरीके से आ, लोगों को आ, आ, जो वहां पे गार्ड्स मौजूद थे उन्हें थ्रेटनिंग देती हुई नजर आई थी, उन्हें धमका रही थी, उन्हें गंदी गंदी गालियां दी और गालियां ऐसी जो हम आपको सुना नहीं सकते, दिखा नहीं सकते। और एक्शन भी इस तरीके से महिला की ओर से किए गए जो आपको दिखाए नहीं जा सकते। वहां पर तीन गार्ड्स मौजूद थे जो लगातार समझाने की कोशिश कर रहे थे, मनाने की कोशिश कर रहे थे। गार्ड की ओर से माफी भी मांगी गई थी, लेकिन इसके बावजूद महिला नहीं मानी। गार्ड्स का कहना है ये महिला खुद को वकील बताती है। महिला की ओर से जान से मारने की धमकी तक दी गई। गार्ड्स का ये आरोप महिला पर लगाया गया है। और ये तस्वीरें देखिए, कहा यह जा रहा है कि ये महिला बेसमेंट से अपनी कार को निकालकर गेट के पास जैसे ही पहुंची, गार्ड उस वक्त एंट्री कर रहे थे रजिस्टर्ड में, जिसके चलते गेट खोलने में कुछ मिनट की लेट लतीफी हुई, जिस पर महिला भड़क गई। इसके बाद वो अपनी कार से उतरकर गार्ड के साथ बदसलूकी करने लगी। अब Bhavya Ro को क्यों हिरासत में लिया गया है उसका पहला वीडियो आप देख लीजिए, इसके बाद आप ये पूरा मामला समझेंगे।
इज्जत करते हो उन लड़कियों जो आई हुई है। किसकी किसकी? तीन साल का पुराना केस है और तू बोलेगा, ये बोलेगा मेरे को। मैम आपको हमने बोल रहे हैं, इसको बहुत चुप रहे। हाँ वो चुप है, आप बोल रहे चुप रहे।
शांति में रहती हूँ, शांति में जाती हूँ। तुम लोग को लगता है ना कि बड़े हो गए हैं यहाँ पे, सिक्योरिटी लग के साले के सारे खाल छोड़ दूंगी।
एक मिनट में बढ़ती कर रहा है।
आखिर बात अलग होती है।
आप इज्जत कर रही हैं, आप
अबे
इज्जत कर रही हैं, हैं?
तुम इज्जत करते हो लड़की जो आई हुई है, तीन साल का पुराना केस है और तू बोलेगा, ये बोलेगा मेरे को।
किसकी किसकी? मैम आपको हमने बोल रहे हैं, हाँ वो चुप है, आप
इसको बहुत चुप रहे। बोल रहे चुप रहे। शांति में रहती हूँ, शांति में जाती हूँ। तुम लोग को लगता है ना कि बड़े हो गए हैं यहाँ पे, सिक्योरिटी लग के साले के सारे खाल छोड़ दूंगी।
एक मिनट में बढ़ती कर रहा है।
आखिर मैं पुलिस पुलिस बात अलग होती है।
आप इज्जत कर रही हैं, आप
अबे।
तो देखिए किस तरीके से ये महिला गाली गलौज करती हुई नजर आई थी। ये वीडियो कल शाम का बताया जा रहा है। जब भव्या रॉय को हिरासत में लिया गया तब हमारे संवाददाता कुमार सोनू जेपी विश सोसाइटी में उस वक्त मौजूद थे। पुलिस के एक्शन पर कुमार सोनू की आप यह रिपोर्ट देखिए।
इस वक्त हम उसी सोसाइटी में मौजूद हैं। आप देखें ये भव्या रॉय हैं जिनको पुलिस डिटेन करके लेकर जा रही है अपने साथ। दरअसल इन महिला के ऊपर आरोप है कि इन्होंने सुरक्षाकर्मी के साथ बदसलूकी की, गार्ड दी, गालियां दी। फिलहाल noida पुलिस ने भव्या रॉय को हिरासत में लिया है। ये बीती कल का पूरा मामला है, पौने छह बजे के करीब जब सुरक्षाकर्मियों के साथ बदसलूकी करने लगी भव्या रॉय, गेट खोलने को लेकर पूरा विवाद हुआ और अब noida पुलिस महिला पुलिसकर्मियों के साथ भव्या रॉय के घर पर पहुंची और फिलहाल उन्हें हिरासत में लिया गया। ये आप तस्वीरें देख रहे हैं कि noida पुलिस ने भव्या रॉय को हिरासत में लिया है। दरअसल इन पर सुरक्षाकर्मी है जो गार्ड ने आरोप लगाया था कि शराब भी पी हुई थी। जी देखिए, तो फिलहाल जो है noida पुलिस ने हिरासत में ले लिया और यहां से अब निकल गई हैं।
तो कुमार सोनू की आपने रिपोर्ट देखी जहां पर इस महिला का कल का वीडियो वायरल हो रहा था। बताया जा रहा है कल शाम करीब पौने छह बजे ये महिला बेसमेंट से गाड़ी निकालकर सोसाइटी के गेट पर जैसे ही पहुंची, गार्ड एंट्री कर रहे थे, जिसके चलते कुछ लेट लतीफी हुई, जिस पर गेट खोलने में कुछ सेकंड्स की देरी हो गई। उस पर महिला बबूला हो गई, गंदी गंदी बद्दी गालियां देती हुई नजर आई, गंदे गंदे एक्शन करते हुए नजर आई। इस पर गार्ड्स का कहना है कि ये महिला उस वक्त नशे में धुत थी। और अब देखिए दिल्ली से सटे noida में गालीबाज shrikant tyagi का मामला थमा नहीं था कि भव्या रॉय नाम की इस गालीबाज मैडम ने अपने हरकत से सबको हैरान कर दिया। महिला ने इतनी ज्यादा भद्दी भद्दी गालियां दी हैं कि हम आपको नहीं सुना सकते। महिला ने गार्ड के साथ ऐसी भद्दी हरकत की उसे आपको दिखाया भी नहीं जा सकता। बताया जा रहा है कि ये वीडियो बीस अगस्त का है। पुलिस ने आरोपी महिला के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। आपने देखा कि महिला को डिटेन कर लिया गया है, मामले की जांच जारी है।
लड़की वो जो आई हुई है।
और हमारे संवाददाता कुमार सोनू ने जेपी वेस्ट टाउन के गार्ड और वहां के लोगों से बातचीत कर आखिर ये पूरा मामला क्या है उसे समझने का प्रयास किया है। सोनू ने वहां से एक रिपोर्ट भेजी है जिसे देखकर आप इस पूरे मैटर को आसानी से समझ सकते हैं। देखिए जरा।
noida की एक सोसाइटी का वीडियो लगातार वायरल हो रहा है। दरअसल ये वीडियो noida के सेक्टर एक सौ अट्ठाईस में बनी जेपी विश टाउन सोसाइटी का है। दरअसल इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि एक महिला जो कि इसी सोसाइटी में रहती है, वो सोसाइटी में तैनात सुरक्षा कर्मियों के साथ बदतमीजी कर रही है, गाली गलौज कर रही है। दरअसल ये भी आरोप है इस महिला के ऊपर कि जब ये सुरक्षा कर्मियों के साथ बदतमीजी कर रही थी, गाली गलौज कर रही थी, तो उस दौरान इसने शराब पी हुई थी। हमारे साथ इस वीडियो में जो तीन सुरक्षा कर्मी दिखाई दे रहे हैं वो बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। क्या नाम है आपका?
जी सर, मेरा नाम अनूप कुमार है।
अनूप जी, ये जो वीडियो जिसकी मैं बात कर रहा हूं, जो मैंने आपको भी दिखाया, ये इसी सोसाइटी का है?
जी सर बिल्कुल इसी सोसाइटी का एग्जिट गेट का है, पी सी ग्यारह के सामने का।
क्या हुआ था मामला, कब का वीडियो है, क्या पूरा मामला है?
ये सर कल का है, बीस तारीख आठवां महीना दो हज़ार बाईस। मैं सर अपनी ड्यूटी पर तैनात था, आउट गेट पर मेरी ड्यूटी लगाई हुई थी मेरे सुपरवाइजर साहब ने, और सर मैं अपनी ड्यूटी बखूबी ही निभा रहा था। मेरी ड्यूटी में दिन भर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई, लेकिन शाम के पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर ये मैडम आई, पी सी पंद्रह नौ सौ एक में रहती हैं, जो कि अपने आप को वकील बताती हैं। और ये आई, आने के बाद में इन्होंने मेरे से अभद्र भाषा का प्रयोग किया, मेरे को गाली गलौज की, मेरे साथ हाथापाई की, और सर मेरे को धमकी दी कि मैं तुझे छिहत्तर के केस में फंसवा के जान से मरवा दूंगी। इन्होंने ये सर मेरे से शब्द बोले।
हाँ, तो क्यों ये गाली गलौज वाली नौबत क्यों आई, क्यों दी इनमें?
ये सर इसलिए क्योंकि इन्होंने दारू ज़्यादा पी रखी थी, ये गाड़ी स्पीड से लेके आई। मैंने बोला इनको, मैंने मैडम प्लीज़ आप गाड़ी स्लो चलाइए, इतनी तेज़ मत चलाइए। तो मुझे सर पता नहीं थी कि इन्होंने दारू पी रखी है। मैंने गेट भी खोला तो इन्होंने गाड़ी ऑफ करके वहीं पर सर मेरे को गाली गलौज देनी चालू कर दी।
दो और सुरक्षाकर्मी भी उसमें दिखाई दिए हैं, सुनील और पवन। आप दोनों जो हैं उस वीडियो में अनूप के साथ हैं।
जी।
सुनील, क्या पूरा मामला है ये?
मामला ये है सर, जब हमारे गार्ड ने हमें कॉल किया, हमने वहाँ पहुँचा तो हमने देखा ये कि जी वो मैडम जो है बहुत बदतमीज़ी से बात कर रही थी। उन्होंने गाड़ी निकाली स्पीड से, गार्ड ने जैसे ही गेट खोला वो बोले तुम गाली देने लगी गार्ड को जो तुमने बहुत लेट गेट खोला, गाड़ी जब ले आएंगी रोकेंगी तभी तो गेट खुलेगी। उन्होंने बोला बहुत तुमने लेट करके गाड़ी को, मुझे जाना है ये है। अब उन्होंने बहुत अभद्र भाषा भी यूज की। अब उन्होंने शराब बहुत ज़्यादा पी रखी थी। आपने ऐसे अपने वीडियो में देखा है, बहुत सारा अभद्र भाषा यूज कर रही थी वो।
पवन, आप भी उस वीडियो में दिखाई दे रहे हैं, आप लोग लगातार समझा रहे थे, लेकिन बावजूद उस महिला का व्यवहार नहीं बदला।
नहीं सर, एक तो पहली चीज़ सर वो इतने होश में भी नहीं थी, उन्होंने बहुत ज़्यादा ड्रिंक करी हुई थी। बाकी हमारे गार्ड बेचारे समझा रहे थे, मैं ये अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, इनको तो जितना इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा बेचारे करेंगे, बाकी उन्हीं लोगों की सुरक्षा के लिए हम भी खड़े हैं यहाँ पे। तो इस चीज़ को वो नहीं समझ रहे थे, उनको समझाने की कोशिश की गई तो वही नशे की हालत में उल्टी सीधी गालियाँ जो हम आपको बता भी नहीं सकते हैं, आप वीडियो में सुन सकते हैं। तो सर उनका ये व्यवहार हमें तो अच्छा लगा नहीं। बाकी इधर उधर की बातें, मारपीट, ऊपर चढ़ रही हैं मारने के लिए, लेकिन लेडीज़ थी इस वजह से हम भी थोड़ा सा चुप लगा गए, वरना सर क्या करते।
जी, तो ये बताइए अनूप, पुलिस में कोई शिकायत वगैरह दी है आपने?
जी सर बिल्कुल, जो मेरे साथ में किया गया था, जो व्यवहार मेरे साथ हुआ है, वो मैंने एप्लीकेशन सर दर्ज करवाई है। सुबह दरोगा साहब आए थे, वो मेरे से इंक्वायरी करी तो मैंने सब कुछ उनको सच बताया कि सर ये बात थी, और सर वो लिख करके भी लेके गए, मेरा मोबाइल नंबर, मेरा गांव पता, सब कुछ लेके गए हैं। जी
अब किस तरह की कार्रवाई आप चाहते हैं?
मैं सर कार्रवाई यही चाहता हूँ कि जो मैडम ने सज़ा गलती करी है उसकी उनको सज़ा भी मिलनी चाहिए, और वो अपनी नौकरी का भी रूप दिखाई कि मैं वकील हूँ, ये करवा दूँगी। तो सर आप वो नौकरी वो अपने लिए करती हैं, हमारे लिए नहीं। वकील का काम होता है मुजरिम को सज़ा दिलाना और न्याय दिलाना, लेकिन सर हमारी कोई गलती ना होने के कारण भी हमको उल्टा सज़ा दे रही हैं, बोल रही हैं कि तुम्हें मरवा दूंगी, ये करवा दूंगी, तो ये व्यवहार सर गलत है।
वीडियो किसने बनाया अनूप वो पूरा?
जी सर, हमारे सुपरवाइजर साहब पवन सर ने, और हमारे सुपरवाइजर दूसरे उनका नाम है ये सुनील सर ने, और एक हमारे भाई और है सहपाठी जिनका नाम वो है सूरजन है, जो पी सी ग्यारह में लगे हुए हैं उन्होंने सर। जी
उन्होंने पूरा वीडियो बनाया, यानी कि सुरक्षा कर्मियों के द्वारा बनाया गया।
जी जी सर बिल्कुल।
तो ये तमाम वो सुरक्षाकर्मी हैं जो उस वीडियो में साफ देखे जा सकते हैं। दरअसल वो महिला जो है इसी सोसाइटी की निवासी है। इन सुरक्षाकर्मियों का आरोप है कि आ, उस महिला ने शराब पी हुई थी और गेट आ, को खोलने को लेकर पूरा विवाद हुआ, जिसके बाद उस महिला ने इन तमाम सुरक्षाकर्मियों के साथ बदतमीजी की। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर इस पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है।
तो noida के जेपी वेस्ट टाउनशिप में हमारे संवाददाता कुमार सोनू ने उस जगह का भी जायजा लिया जहां पर गाली गलौज की घटना हुई। इंटरव्यू डायरी के जरिए भी जानकारी ली है उनकी, आप ये रिपोर्ट देखिए।
इस वक्त हम उसी सोसाइटी के बाहर मौजूद हैं और विवाद इसी तरीके से जो एग्जिट गेट है उसको खोलने को लेकर हुआ। दरअसल ये वीडियो कल शाम यानी बीस तारीख शाम तकरीबन पौने छह बजे के करीब का है, जब महिला बेसमेंट से अपनी गाड़ी लेकर एग्जिट गेट पर पहुंचती है और क्योंकि सुरक्षा कर्मियों को ये निर्देश है कि कोई भी गाड़ी सोसाइटी से जब एग्जिट हो तो उसका नंबर नोट कर लिया जाए, तो इसी दौरान जो है गाड़ी के लिए गेट खोलने में महज कुछ सेकंड की देरी हुई, जिसके बाबत वो महिला इतनी भड़क गई कि गाड़ी से उतरी और आनन फानन में ताबड़तोड़ गालियां सुरक्षाकर्मियों को देना शुरू कर दी, जो पूरा एक वीडियो में कैद हो गया, कैमरे में कैद हो गया। जिसके बाद लगातार सुरक्षाकर्मी विरोध करते रहे उस महिला का, उससे रिक्वेस्ट करते रहे कि आप बदतमीजी ना करें, गाली गलौच ना करें, लेकिन बावजूद उसके वो महिला नहीं मानी। जो यहाँ पर तैनात सुरक्षाकर्मी हैं उनका ये कहना है, जो उस वीडियो में भी दिखाई दे रहे हैं, कि उस महिला ने उस वक्त शराब पी हुई थी और वो इसी सोसाइटी में रहती है। और फिलहाल पुलिस में तमाम सुरक्षाकर्मियों की तरफ से एक शिकायत दी गई है, जिसके बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। क्या आपके पास सुरजन जी ये निर्देश है कि कोई भी गाड़ी एग्जिट हो तो उसके नंबर वगैरह नोट किया जाए?
जी।
आप भी सुरजन जी यहाँ पर थे, वीडियो आपने ही बनाया था?
जी, मैं इस टावर में ड्यूटी करता हूँ, पी सी क्या।
तो वीडियो आपने बनाया था, तो क्यों वो ऐसा व्यवहार कर रही थी?
जी। जी, ड्रिंक कर रखी थी उन्होंने। बस यहाँ से बस यहीं बैठा था गार्ड हमारा, जैसे ही गेट खोलने आया तो गेट खोलने लायक जगह नहीं थी, बिल्कुल सटा रखी थी गाड़ी। तो उसने पीछे हटाने के लिए बोला तो उतर के गाड़ी देने लगी।
गाली दे।
जी।
तो आप क्या इसी रजिस्टर में आप एंट्री करते हैं, जो भी गाड़ी एंट्री और एग्जिट होती है? ये देखिए, ये तमाम गाड़ियों के नंबर जो है यहाँ पर लिखे हुए हैं, जिसमें आप साफ देख सकते हैं कि कोई भी गाड़ी एग्जिट होती है तो उसका गाड़ी का नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर और आउटिंग आउट जो टाइम है वो तक नोट किया जाता है। और यही काम जो है वो कल जो यहाँ पर तैनात सुरक्षा गार्ड है अनूप, वो कर रहा था, लेकिन इसी दौरान वो महिला भड़क गई और जो है लगातार उसको गालियां देने लगी। इस पूरे मामले में noida पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
तो आपने कुमार सोनू की रिपोर्ट देखी और कुमार सोनू ने न सिर्फ गार्ड से बात की बल्कि सोसाइटी के लोगों से भी बातचीत की है। इस महिला के बारे में जो कुछ भी वहां पर लोगों ने बताया वो और ज्यादा हैरान करने वाला है, सुनिए जरा।
जेपी विस्टाउन सोसाइटी में रहने वाले लोग हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। क्या नाम है आपका भैया?
मेरा नाम गोपाल कृष्ण।
गोपाल जी, वीडियो आपने देखा होगा कल, क्या हुआ पूरा मामला?
हाँ बिल्कुल। तो मतलब मैं अ, उसी समय की बात है, मैं थोड़ा सा लेट निकला था, दस पंद्रह मिनट पहले ये काम हुआ था। अ, उसके कुछ आधे घंटे बाद गार्डों ने मेरे को वीडियो भेजा। तो ये बताते हैं कि कोई यहाँ यहीं की एक महिला है, उनका शायद अभी नाम तो शायद मुझे पता नहीं अभी, ये पंद्रह नौ सौ एक में रहती है। अभी दो ढाई महीने पहले आई थी वो, और <clears throat> आते ही कुछ ऐसा हुआ कि अ, जैसे गार्ड ने वो दरवाजे एग्जिट गेट पर थी, गार्ड ने दरवाज़ा खोलने में थोड़ा शायद एक आध सेकंड का कुछ डिले हुआ होगा, और इतने देर में वो भड़क गई, निकली, और उसके बाद गार्ड को गाली वाली दी उन्होंने।
उसके बाद जो है मतलब बहुत अपशब्द भी बोले, जैसे मतलब ऐसे कोई नहीं बोलता आज की डेट में, मतलब मतलब धर्म जाति समाज सूचक शब्द कोई नहीं बोलता। और गार्ड को मतलब काफ़ी बुरा लगा होगा, I can मतलब I can feel it. और उसके बाद फिर वो चली गई, मतलब काफ़ी लोग वीडियो सर्कुलेट भी हुआ है, तो उसके बाद से मतलब काफ़ी डर तो है ही यहाँ पे।
लगता है कार्रवाई होनी चाहिए पुलिस की, स्ट्रांग कार्रवाई।
हाँ, कार्रवाई तो होनी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं है कि जैसे कोई भी कानून है ना, तो कानून जैसे कानून के तहत होना चाहिए।
कानून के तहत।
अब it should not be gender, कानून should be gender blind. मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि भैया कि महिला है तो उसके लिए अलग, वो कुछ भी कर सकती है, या कोई।
एक और वीडियो भी noida का आपने वायरल हुआ था, आपने देखा होगा, shrikant tyagi वाला, जिसमें वो एक महिला के साथ बदसलूकी कर रहा है, गाली गलौज दे रहा है। वीडियो वही है, लेकिन यहाँ पर जो है वही आपकी वाली बात, जेंडर जो है चेंज हो गया। तो आपको लगता है कि यानी कि सजा जो है कानून के हिसाब से मिलनी चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल, ये इसमें इसके हिसाब से बिल्कुल कानून को अलग तरीके से करना चाहिए।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।